दोस्तों आज की इस वीडियो में आपको बताने वाला हूं कि आप वृद्धा पेंशन का पैसा कैसे चेक कर सकते हो, पेमेंट स्टेटस ऑनलाइन आप कैसे देख सकते हो। आप लोगों को कई सारे कमेंट आ रहे हैं कि सर इस पर एक वीडियो बनाइए, तो मैं यही बताने वाला हूं कि कैसे आप अपने मोबाइल के माध्यम से वृद्धा पेंशन का पैसा चेक करेंगे घर बैठे ही। अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो रेड कलर के सब्सक्राइब बटन पर क्लिक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ ही साथ बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए ऐसे ही वीडियो की जानकारी पाने के लिए। सबसे पहले आपको गूगल पर सर्च कर लेना है PFMS। आप जैसे ही सर्च करेंगे इसके बाद आपको यहाँ पर पहले वाला जो लिंक है इसी पर आपको क्लिक कर देना है PFMS पर। इसके बाद आपके सामने P F M S dot N I C dot in इस तरीके की वेबसाइट आपके सामने खोल करके आ जाएगी। आपको यहाँ पर थ्री डॉट पर क्लिक करना है। इसके बाद आपको यहाँ पर एक नीचे आना है। नीचे आप आएंगे तो यहाँ पर देखिए एक पेमेंट स्टेटस का ऑप्शन आपको देखने को मिलेगा, इस पर आपको क्लिक करना है। और इसके बाद आपको DBT status tracker इस वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। DBT status tracker वाले ऑप्शन पर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद आपके सामने कुछ इस तरीके का पेज खुल करके आ जाएगा। अब आपको कैटेगरी में सिलेक्ट कर लेना है। कैटेगरी में आपको एनी अदर एक्सटेंशन सिस्टम ये इसको आपको सिलेक्ट करना है। ये वाला जो ऑप्शन है इसको आपको सिलेक्ट करना है। एनी अदर वाला ऑप्शन आपको सिलेक्ट कर लेना है। इसके बाद DBT status में आपको दो ऑप्शन देखने को मिलेंगे। पहला है बेनिफिशरी वैलिडेशन का और दूसरा है पेमेंट का। यदि आप अपनी पेंशन फॉर्म का बेनिफिशरी चेक करना चाहते हैं कि आपका बेनिफिशरी बना है या नहीं बना है तो आपको फर्स्ट वाला ऑप्शन सेलेक्ट करना है। अगर आपको पेमेंट चेक करना है तो, तो पेमेंट वाला ऑप्शन आपको सेलेक्ट करना है। इसके बाद एंटर एप्लीकेशन आईडी, तो एप्लीकेशन आईडी में आपको आपका जो फॉर्म है उसका आपको रजिस्ट्रेशन नंबर आपको डालना होगा। रजिस्ट्रेशन नंबर, पंजीकरण संख्या, एप्लीकेशन नंबर आपको यहाँ पर फिल करना है, रजिस्ट्रेशन नंबर, ठीक है। आपको अपने पेंशन वृद्धावस्था पेंशन फॉर्म का रजिस्ट्रेशन नंबर आपको यहाँ पर फिल करना है, आवेदन संख्या यहाँ पर डालना है। इसके बाद यहाँ पर आपको कैप्चा देखने को मिल रहा है, तो वर्ड वेरिफिकेशन के कॉलम में यहाँ पर आपको कैप्चा को फिल कर, कर देना है। इसके बाद आपको यहाँ पर सर्च वाले बटन पर क्लिक करना है। जैसे ही आप सर्च करेंगे आपके सामने पेमेंट डिटेल खुल करके आ जाएगी कुछ इस तरीके की, ठीक है। अब आप यहाँ पर देखें तो यहाँ पर आपको सबसे पहले एप्लीकेशन आईडी आपको देखने को मिल जाएगा, बेनिफिशरी नेम, पेंशनर्स का नाम आपको देखने को मिल जाएगा, बेनिफिशरी कोड, आधार नंबर आपको देखने को मिल जाएगा, स्कीम कोड क्या है, कितना आपको अमाउंट मिलेगा, रिक्वेस्ट पेमेंट का कब डाला गया है, यहाँ पर आप डेट देख पाएंगे। वैलिडेशन स्टेटस में आप यहाँ पर वैलिड वैलिडेट होना चाहिए, ठीक है, पेमेंट आपका। इसके बाद फंड स्टेटस कॉलम में फंड अप्रूव्ड है या पेंडिंग है, यहाँ पर आप देख पाएंगे किस डेट में फंड अप्रूव हुआ है, यहाँ से आप जानकारी निकाल पाएंगे। इसके बाद फाइल स्टेटस का कॉलम आपको देखने को मिलता है, तो यहाँ पर फाइल स्टेटस अगर आपका बैंक रिसीव लिख करके आ, आ रहा है तो आपके खाते में पैसा आ गया है। अगर सेंड टू बैंक आ, आ रहा है तो आपको वेट करना है, कुछ ही टाइम बाद से बैंक रिसीव लिख करके आ जाएगा, आपके खाते में पैसा सेंड कर दिया जाएगा। यदि बैंक रिसीव लिख करके आ रहा है फिर भी पैसा खाते में नहीं आया है तो आपको इंतज़ार करना है, दो से तीन घंटे में आपके खाते में पैसा ऐड हो जाएगा। इसके बाद नेक्स्ट यहाँ पर कॉलम है क्रेडिट स्टेटस का, ये अपडेट ये यहाँ पर आप देख पाएंगे पेमेंट सक्सेसफुल हो चुका है। यहाँ पर आपको पेमेंट का स्टेटस देखने को मिल जाएगा और इसको अपडेट होने में थोड़ा सा समय लगता है, लगभग 24 घंटे में ये अपडेट होता है। अगर आपका बैंक रिसीव हो गया है तो इसको अपडेट होने में पेमेंट सक्सेसफुल लिख करके आने में 24 घंटे का लगभग समय यहाँ पर लगता है। अब यहाँ पर देखें तो आपको P F M S transaction I D, U T R number, bank transaction date, कब क्रेडिट आपके खाते में पैसा ऐड हुआ है, यहाँ पर आप डेट भी देख पाएंगे। इसके बाद यहाँ पर कौन सा अकाउंट नंबर है, लास्ट के 4 डिजिट आपको देखने मिल जाएंगे, यहाँ पर नाम आपको देखने को मिल जाएगा। तो ये सारी जानकारी आप यहाँ से देख पाएंगे, ट्रांजैक्शन डिटेल्स यहाँ पर आप देख पाएंगे। तो इस तरीके से आप यहाँ पर पैसा चेक कर पाएंगे। अगर आपका रिजेक्टेड हुआ है तो आपको रिजेक्टेड का रीज़न डिस्क्रिप्शन की कॉलम में आपको देखने को मिल जाएगा। तो दोस्तों कुछ इस तरीके से आप वृद्धावस्था पेंशन का पैसा चेक कर सकते हैं कि आपका पेंडिंग है या अप्रूव्ड है, बैंक रिसीव हुआ है या नहीं हुआ है। पूरी जानकारी आप घर बैठे ही निकाल पाएंगे, कितना आपको अमाउंट मिलेगा। सारी जानकारी आप अपने मोबाइल के माध्यम से देख सकते हैं। तो दोस्तों कुछ इस तरीके से आप वृद्धावस्था पेंशन का पैसा चेक कर सकते हैं। आशा करते हैं आपको यह जानकारी पसंद आई होगी। अगर ये जानकारी आपको पसंद आई है तो वीडियो को लाइक कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा हम दोस्तों शेयर कीजिए। Thank you for watching.